हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा चैनल definitesuccesspathshala पर और मैं हूं अभिषेक अग्रवाल, आपका Chemistry फैकल्टी। हाजिर हूं फिर से एक और नया सेशन लेकर class10 chemistry जो शुरू कर दिया है हमने Chemical Reaction And Equation नाम के चैप्टर के साथ। पहला चैप्टर जो है जिसका पिछले वीडियो में आपने इंट्रोडक्शन देख लिया है, अगर नहीं देखा है, जिन बच्चों ने पहला वीडियो देखा है तो एक काम करो, 10 मिनट का 12 मिनट का वो वीडियो है इंट्रोडक्शन का, उसको देख लो, क्योंकि उससे तुम्हें यह आइडिया लग जाएगा यार इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक है जो हमें पढ़ने हैं, ठीक है। और फिर सारे टॉपिक्स का एक सिंक्रोनाइजेशन तुम्हें समझ में आ जाएगा। तो वो 12 मिनट का वो वीडियो देख लो। अगर नहीं मिलता तो परेशान मत हो, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको पिछला वीडियो दिया गया है तो उसका लिंक दिया गया है, आप जाकर वहां पर पहले वो वीडियो देख लो, ठीक है। जो लोग वो वीडियो देखकर आए हैं उस वीडियो में हमने इंट्रोडक्शन की बात कर ली थी, यानी कि हमने सब टॉ-, सारे टॉपिक्स देख लिए हैं जो टॉपिक्स हमें इस चैप्टर में पढ़ने हैं। और जस्ट आफ्टर इंट्रोडक्शन पहला टॉपिक जो हमें पढ़ना है वो है हमारा types of changes in nature. Chemical reaction and equation में हमें देखना है कितने टाइप के चेंजेस प्रकृति में होते हैं, कि क्या उन टाइप ऑफ चेंजेस में अंतर होता है, वो हमें समझना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सेशन। टाइप ऑफ चेंजेस की अगर हम बात करें तो ध्यान से समझेंगे कि पूरी प्रकृति को अगर हम देखें तो उस प्रकृति में Chemistry की भाषा में तीन टाइप के चेंजेस होते हैं। Chemistry कहता है भैया तीन टाइप के चेंजेस आप पूरी प्रकृति में देख सकते हो। In nature there are three type of changes. First is physical change, second is chemical change and the third is radioactive change, जिसको मैं न्यूक्लियर चेंज भी कह सकता हूं। तो न्यूक्लियर चेंज कह दो, कई बुक्स में न्यूक्लियर चेंज दिया है, कई बुक्स में रेडियो एक्टिव चेंज दिया है, तो कंफ्यूज बिल्कुल मत हो, दोनों बातें एक ही है। फिजिकल चेंज, केमिकल चेंज और रेडियो एक्टिव चेंजेस में क्या-क्या है और इनमें मेन डिफरेंसेस क्या-क्या है वो समझने की कोशिश करते हैं। पहले हम बात करते हैं फिजिकल चेंज के बारे में कि भैया फिजिकल चेंज क्या है। तो पहली बात बहुत सिंपल है, ऐसा चेंज जिसमें सिर्फ फिजिकल रिएक्शन दिख रही हो, ऐसा चेंज जिसमें सिर्फ आपको फिजिकल रिएक्शन होते हुए दिखाई दे रही है, ऐसे चेंज को हम फिजिकल चेंज कह देते हैं। सिर्फ फिजिकल रिएक्शन हो रही हो तो ऐसे चेंजेस को हम कहते हैं फिजिकल चेंज। जैसे एग्जांपल के तौर पर अगर मैं कहूं कि भैया सिंपल सी बात है, मैंने एक बर्फ क्यूब, आइस क्यूब्स रखे, मैंने एक कंटेनर लिया, उस कंटेनर में मैंने आइस क्यूब्स रखे थे, दीज आर आइस क्यूब्स, ये कंटेनर में मैंने आइस क्यूब्स रखे थे, दीज आर आइस क्यूब्स, ये आइस क्यूब्स रख दिए मैंने इस कंटेनर में, ठीक है। मतलब कुछ नहीं, ये पानी है, What is this? H2O, बस अंतर इतना है कि ये सॉलिड H2 है, मतलब सॉलिड फॉर्म में, ठीक है। इस कंटेनर को मैंने एक लिड से ढक दिया, इस कंटेनर को मैंने एक लिड से ढक दिया और नीचे भैया आग लगा दी, मतलब इसको चूल्हे पे चढ़ा दिया और नीचे मैंने इसके आग लगा दी, ये मैंने आग लगा दी। आफ्टर हीटिंग क्या होगा? ये आइस मेल्ट हो चुकी होगी, ये जो बर्फ है ये मेल्ट हो चुकी होगी, एक साथ सारी मेल्ट नहीं होगी, हालाँकि धीरे धीरे मेल्ट होना स्टार्ट होगी, एक एक क्यूब पहले मेल्ट होगा, मेल्ट होगा, मेल्ट होगा, बीच में थोड़े से क्यूब्स, थोड़ा सा पानी होगा, फिर कम क्यूब्स होंगे, ज्यादा पानी होगा, फिर एक टाइम आएगा जब पूरे क्यूब्स, आइस क्यूब्स कन्वर्ट हो चुके होंगे लिक्विड वाटर में। अब यही कंटेनर आपके पास है, अब यही कंटेनर आपके पास है, फिर से देखेंगे, अब यही कंटेनर आपके पास है और इस कंटेनर में है आपके पास लिक्विड वाटर। अब इस कंटेनर में आपके पास है लिक्विड वाटर, यही मेल्ट करके आ गया लिक्विड वाटर, ठीक है। अभी भी कंटेनर को अपन ने कन्वर्ट करके रखा है। तो क्या हुआ इसमें, आपने क्या देखा? इसमें हमने देखा भाई हमने आइस क्यूब्स लिए थे और वो आइस क्यूब्स मेल्ट होकर, हीट करने पर मेल्ट होकर लिक्विड वाटर में कन्वर्ट हो गए, मतलब ये भी आपका वाटर ही है। This is also H2O, बस अंतर इतना है this is in liquid state. तो यहां पर आपने कट टू कट क्या देखा कि सर पानी पानी ही रहा, पानी का नेचर चेंज नहीं हुआ। अगर कुछ चेंज हुआ है तो वो हुआ है पानी की फिजिकल स्टेट। यहां पानी सॉलिड स्टेट में था और सॉलिड से पानी पहुंच गया लिक्विड स्टेट में। तो सॉलिड से पानी पहुंच गया लिक्विड स्टेट में, मतलब पानी ने अपनी फिजिकल स्टेट को चेंज कर लिया। और अगर फिजिकल स्टेट चेंज हो गई तो इस चेंज को, इस चेंज को मैं नाम दूंगा इट्स अ फिजिकल चेंज। तो this change is called as a physical change. तो this is a physical change. यहां मेरा हो गया फिजिकल चेंज, सॉलिड पानी से लिक्विड वाटर। और इस रिएक्शन को मैं फिजिकल रिएक्शन बोल सकता हूं। बस इसको लिखूंगा कैसे, मैं इसको ऐसा लिख दूंगा, रिएक्शन के फॉर्म में लिखना है ना, तो मैं लिख दूंगा H2O इन सॉलिड, जो बेसिकली आइस का फॉर्म होगा, उसको मैंने हीट करा, हीट के लिए एक सिंबल होता है डेल्टा, तो मैं डेल्टा लिख देता हूं या मैं हीट लिख देता हूं, उसमें भी कोई डाउट नहीं है। हालांकि ये इक्वेशन लिखने का तरीका मैं आपको आगे और बताऊंगा, जब केमिकल इक्वेशन नाम का टॉपिक आएगा तो वहां और बताऊंगा। तो मैंने इसको हीट कर दिया, अब हीट करके ये इक्वेशन लिख दी H2O इन लिक्विड, जो सिंपल वाटर हो गया, लिक्विड वाटर। तो ये हो गई फिजिकल रिएक्शन, ये हो गई फिजिकल रिएक्शन, ये मैंने दिखा दिया चेंज, और ये हो गई फिजिकल रिएक्शन। तो this is a physical reaction. तो जहां पर फिजिकल रिएक्शन होती हुई दिख रही है वहां पर आप कह सकते हो भैया फिजिकल चेंज हो रहा है, वहां आप कह सकते हो फिजिकल चेंज हो रहा है। ये H2O लिक्विड में कन्वर्ट हो गया। और इतना ही नहीं, अगर मैं इसको और हीट करूं, मान लो इसको और मैं हीट करूं, और आफ्टर हीटिंग इसको और ज्यादा हीट कर दिया, तो इसको हीट करेंगे तो भैया यहां पर स्टीम बन जाएगी, वेपर बन जाएगा। देखो कैसे, ये कंटेनर है, ये कंटेनर है, तो इसमें मैंने क्या करा, वाटर एज अ स्टीम, तो ये वाटर की क्या बन गई, स्टीम। दिखेगी नहीं, हालाँकि बहुत धुआँ टाइप का दिखेगा हल्का हल्का, ठीक है, लेकिन ये मैं इसको ऐसे दिखा रहा हूँ, तो this is water as a steam, ये वाटर स्टीम के फॉर्मेट में आ गया, ये water steam, this is H two O in steam. ये लिक्विड था, यहां को थोड़ा सा नीचे लिख देता हूं इसको, तो this is H two O in liquid form, this is H two O in liquid form and this is nothing but H two O in steam. Steam मतलब गैस, तो ये गैस के रूप में हो गई, तो ये गैस के रूप में हो गई। यहां पर भी फिजिकल चेंज हो रहा है, क्योंकि पहले भी पानी था, बाद में भी पानी है, बस अंतर इतना है, पहले पानी लिक्विड स्टेट में था, बाद में पानी गैसियस स्टेट में। तो इसको भी मैं कहूंगा कौन सा चेंज, इसको भी मैं कहूंगा this is also a physical change. यहां से यहां तक जाना is also a physical change, तो ये भी फिजिकल चेंज है, फिजिकल चेंज। इसकी कोई रिएक्शन पूछे तो मैं इसी के आगे बढ़ा दूंगा, एक और सिर्फ ट्रायंगल बना दूंगा और इसी ट्रायंगल में मैं लिख दूंगा H two O in G form. G form मतलब गैशियस फॉर्म, जिसमें मैं इसको बोल दूंगा कि it is a form of steam, it is a form of steam. तो H two O in G form यानी कि gaseous form, that is in steam. तो ये सब फिजिकल चेंजेस हैं, ये सारे फिजिकल चेंजेस हैं और ये इनकी रिएक्शन हो गई, फिजिकल रिएक्शन। मतलब ये सारी चीज क्या हो गई, ये हो गई अपनी physical reaction. This is, these are physical reactions. तो वो चेंज जो फिजिकल रिएक्शन के थ्रू होते हुए दिख रहे हैं, यानी कि जिनमें फिजिकल रिएक्शन हो रही है, वो फिजिकल चेंजेस हो गए। और इसमें कोई भी, कोई भी कंपाउंड अपनी प्रॉपर्टी चेंज नहीं करेगा। प्रॉपर्टी मतलब जो उसका नेचर है इनबिल्ट, वो नेचर की आइडेंटिटी चेंज नहीं होगी। जैसे अभी भी पानी था, हीट करने पर भी यहां पर भी पानी है लिक्विड फॉर्म में, और हीट करने पर यहां पर भी पानी है स्टीम फॉर्म में, तीनों में H2O है भाई, बस उनके फिजिकल स्टेट बदल दी गई है। तो जो कंपाउंड का ओरिजिनल नेचर है वो चेंज नहीं होगा, then it is known as a physical change. तो फिर सर चेंज क्या होगा? Only the physical state will get change, सिर्फ फिजिकल स्टेट चेंज होगी और कुछ चेंज नहीं होगा। ना कलर चेंज होगा, ना उसका मॉलिक्यूल का बिहेवियर चेंज होगा, ना कुछ ऐसी चीज चेंज होगी कि मान लो पहले वो किसी से रिएक्ट करता था तो बाद में नहीं करता, ऐसा कुछ होगा नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। सिर्फ उसकी स्टेट चेंज हो जाएगी। अगर वो सॉलिड था तो लिक्विड बन गया, लिक्विड था तो गैस बन गया। हाँ, उसकी वजह से बिहेवियर थोड़े बहुत चेंज हो सकते, लेकिन जो कलर है वो कलर चेंज नहीं होगा, जो मॉलिक्यूल की रिएक्टिविटी है वो चेंज नहीं होगी, ठीक है। तो वो लगभग लगभग सेम रहती है फिजिकल चेंजेस में, क्योंकि यहां पर सिर्फ आपकी फिजिकल स्टेट बदलती है। तो यहीं पर यह चीज समझ ली हमने कि जो चेंजेस फिजिकल रिएक्शन के थ्रू प्रोसीड हो उन्हें हम फिजिकल चेंजेस कह देते हैं।
ठीक है, तो उसका यहाँ पर आप देखोगे तो फिजिकल चेंज को आपको बताया भी गया। देखो ये आइस है, ये आइस क्यूब मेल्ट हो रहा है हीट के कारण, ये आइस क्यूब मेल्ट हो रहा है हीट के कारण, तो ये हीट के कारण नीचे देखो आपको शैडो दिख रही है, मतलब यहाँ वाटर फॉर्म हो गया, यहाँ पर पानी का फॉर्मेशन हो रहा है, यहाँ पर वाटर इज गेटिंग फॉर्म्ड, ये चीज हो गई। तो this is water which is getting formed, ये वाटर फॉर्म हो रहा है, ठीक है। तो this is a physical change. In the same way यहां देख लो भाई, पानी को आप एक वेसल के अंदर क्या कर रहे हो, बॉईल कर रहे हो, उबाल रहे हो। तो पानी जब उबल रहा है वेसल के अंदर, जब वो उबल रहा है, बॉईल हो रहा है, तो वो लिक्विड पानी से गैशियस पानी में कन्वर्ट हो रहा है, लिक्विड वाटर से स्टीम में कन्वर्ट हो रहा है। तो लिक्विड वाटर जो था वो अब धीरे धीरे स्टीम में आपका कन्वर्ट हो रहा है। यहां पर आप देखोगे स्टीम से, ये स्टीम है, ये पानी है, यहां पर पानी है आपके पास, यहां पानी है, तो ये हो गया लिक्विड H2O, लिक्विड वाटर, और ये हो गया आपका गैशियस वाटर, ये हो गया आपका gaseous water in the form of steam, gaseous H2O। तो ये आपके कौन से चेंज हो गए, फिजिकल चेंज हो गए। क्लियर हो गया? तो फिजिकल चेंज आपने वैसे भी नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा, और आप मेन तीन स्टेट्स की बात करते हो, सॉलिड, लिक्विड और गैस। हालांकि कोई भी मैटर दो और स्टेट्स में कन्वर्ट हो सकता है, plasma and Bose Einstein condensate, ये अपन ने नाइन्थ क्लास में ऑलरेडी पढ़ कर रखा है, तो उन स्टेट्स में भी ले जा सकते हो। तो उन स्टेट्स में भी अगर वो जाएगा तो वो फिजिकल चेंज ही माना जाएगा, केमिकल चेंज नहीं माना जाएगा, ठीक है। लेकिन अब केमिकल चेंज सर कब माना जाएगा, कब हम कहेंगे कोई सब्सटेंस केमिकल चेंज हो रहा है? तो सिंपल सी बात है, जो चेंजेस केमिकल रिएक्शन के थ्रू प्रोसीड हो रहे हैं, जो चेंजेस केमिकल रिएक्शन के थ्रू प्रोसीड हो रहे हैं, उनको हम बोल देंगे केमिकल चेंजेस। अब इसकी पहचान क्या होगी? जो सब्सटेंस अंडरगो कर रहा है केमिकल चेंज, वो अपनी पूरी तरीके से आइडेंटिटी बदल डालेगा। जैसे पानी को हमने बोल दिया तुम केमिकल चेंज कर लो, तो पानी का पूरा मॉलिक्यूल ही चेंज हो जाएगा, उसका कलर, उसका शेप, उसका साइज, उसका बिहेवियर, उसकी रिएक्टिविटी, सब कुछ चेंज हो जाएगा। केमिकल चेंज क्योंकि ज्यादा बड़ा चेंज है भाई, फिजिकल चेंज से ज्यादा बड़ा चेंज है केमिकल चेंज। तो केमिकल चेंज में जो मॉलिक्यूल की पहचान है, जो सब्सटेंस की पहचान, आइडेंटिटी है, जैसे पानी एक सब्सटेंस है, उसकी अपनी एक पहचान है, वो पहचान ही बदल देगा, वो किसी और सब्सटेंस, किसी और केमिकल में कन्वर्ट हो जाएगा। केमिकल ही बदल गया, फिजिकल चेंज में केमिकल नहीं बदला था, यहां केमिकल ही बदल जाएगा, तो इस चेंज को हम बोलेंगे केमिकल चेंज, केमिकल चेंज। अब कई बार के मन में, कई लोगों के मन में सवाल आता है कि सर ये केमिकल चेंज में ऐसा होता क्या है कि सब्सटेंस अपनी आइडेंटिटी खो देता है, अपनी पहचान ही खो देता है, ऐसा क्या होता है केमिकल चेंज में? तो ध्यान से सुनेंगे केमिकल चेंज के बारे में कि केमिकल चेंज में ऐसा क्या होता है कि सब्सटेंस को अपनी पहचान खोनी पड़ जाती है, कि सब्सटेंस को अपनी पहचान खोनी पड़ जाती है। उस चेंज को समझने की कोशिश करेंगे, यहां पर समझेंगे फिजिकल चेंज के बाद।
केमिकल चेंज समझना क्या होता है? Chemical change always takes place through chemical reaction. तो आप केमिकल चेंज को समझ रहे हो, इसका मतलब आप ये कह सकते हो कि actually you are trying to understand what a chemical reaction, what is a chemical reaction. तो आप केमिकल रिएक्शन को समझने की कोशिश करो, वही केमिकल चेंज होता है। केमिकल रिएक्शन क्या होती है, ध्यान से सुनना, मैं बहुत सरल शब्दों में बता देता हूं। अगर आप बुक की लैंग्वेज की बात करोगे तो केमिकल रिएक्शन की डेफिनेशन ये दी है, when two or more substances react together to form a new substance then it is known as a chemical reaction. फिर से बुक्स में अंग्रेजी में क्या डेफिनेशन दी है केमिकल रिएक्शन की, when two or more substances react together to form a new substance then it is known as a chemical reaction. Two substances भी हो सकते हैं, इवन वन भी हो सकता है। एक सब्सटेंस भी रिएक्ट कर सकता है क्योंकि वो खुद के साथ हीट करके एनर्जी में अपने आप को तोड़ लेगा और फिर वो कुछ नए सब्सटेंस बना देगा, नए सब्सटेंस पैदा कर देगा, तो वो जिसके थ्रू कर रहा है उसको आप केमिकल रिएक्शन कहते हो। लेकिन इसमें हमें कुछ समझ नहीं आया, कुछ संपट नहीं पड़ा, क्योंकि भाई ठीक है, when two or more substances और one or more substances react together to form a new substance it is known as a chemical reaction. तो ये रिएक्ट टुगेदर का मतलब क्या है, यही तो हम समझना चाहते हैं कि रिएक्ट टुगेदर का मतलब क्या है, कि ये रिएक्ट कर रहा है मतलब इसका क्या है, क्या ऐसा हो रहा है कि वो दो सब्सटेंसेस रिएक्ट करके एक नया सब्सटेंस पैदा करना है, कैसे हो रहा है वो रिएक्शन, वो रिएक्शन ही तो समझना है क्या हो रहा है उस रिएक्शन में, उसको मैं समझा रहा हूं, ध्यान से सुनेंगे। केमिकल रिएक्शन में होता क्या है, कैसे कोई सब्सटेंस अपनी पहचान खोता है, कैसे वो सब्सटेंस हम कह रहे हैं वो रिएक्ट करता है, उसको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। मान लो ये कोई सब्सटेंस है और सब्सटेंस मान लो ये ए है जिसका मैंने एक एटम ले लिया, एटम ले लिया। सर एक मिनट, आपने एटम क्यों लिया? क्योंकि जब बेटा मैं बोलता हूं किसी चीज का को, कोई भी सब्सटेंस रिएक्ट कर रहा है तो एक्चुअली उस सब्सटेंस का एटम ही रिएक्ट करता है। ये मैं नहीं कह रहा, ये कई सदियों पहले डाल्टन साहब अपनी थ्योरी में बोलकर गए थे, जिसको बड़ी फेमस डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी में नाम दिया गया है कि in all chemical reaction it is the atom which is a fundamental particle which actually reacts in a chemical reaction. ये वो एटम होता है किसी भी रिएक्शन के अंदर, बहुत फंडामेंटल पार्टिकल है जो, जो एक्चुअली रिएक्ट करता है रिएक्शन में। और रिएक्ट करने में वो करता क्या एक्चुअली, मैं ये समझा रहा हूं अभी आपको कि रिएक्ट करने का मतलब क्या है, कैसे वो नया सब्सटेंस बना रही है, वो केमिकल रिएक्शन में रिएक्ट वर्ड क्या है, मैं उसी को समझाने की कोशिश कर रहा हूं, सुनते हुए चलना। तो मैंने यहां कोई सब्सटेंस ले लिया ए, और ये ए का एटम है, this is an atom of A, this is an atom of A. अभी मैं एक एटम बोल रहा हूं, जब रिएक्शन होती है तो करोड़ों अरबों एटम्स होते हैं ए के जो रिएक्ट करते हैं, लेकिन अभी मैं एक से समझा रहा हूं कि एक क्या करेगा, जो एक करेगा वही करोड़ों अरबों खरबों करेंगे। ये ए एटम है। And there is another atom This is another atom of another substance B. ये बी एटम है, ये बी का एटम है, ये बी कोई और सब्सटेंस है, ये बी कोई और सब्सटेंस है, ये उसका एटम है। अब ए और बी के जब एटम्स को मैंने पास में रखा तो ए और बी के बीच में इलेक्ट्रॉन की कोई हरकत हो सकती है। ए और बी में एटम्स हैं और एटम के पास अपने इलेक्ट्रॉन होते हैं। क्लास नाइन्थ अगर तुमको याद हो तो एटॉमिक स्ट्रक्चर, दो मिनट यहां देख लो, क्लास नाइन्थ अगर तुम्हें याद हो तो तुमने एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ा है, जिसको तुमने लास्ट चैप्टर के तौर पे पढ़ा है, जिसको तुम स्ट्रक्चर ऑफ एटम भी बोल सकते हो, एटम का स्ट्रक्चर। तो इसमें तुमने पढ़ा है कि एटम के सेंटर पे न्यूक्लियस होता है, एटम के सेंटर पे न्यूक्लियस होता है, जिस न्यूक्लियस में प्रोटॉन्स रहते हैं और न्यूट्रॉन्स रहते हैं, जिस न्यूक्लियस के सेंटर पे, न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहते हैं, और इसी न्यूक्लियस के आसपास में शेल्स होती हैं, इसी न्यूक्लियस के आसपास में शेल्स होती हैं, जिन शेल्स में इलेक्ट्रॉन गोल गोल घूमता रहता है, जिस शेल्स में इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते रहते हैं, यहां पर इलेक्ट्रॉन्स घूमते रहते हैं। ये इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो घूमते हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो घूमते हैं, ये, ये इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो घूमते हैं, ये इलेक्ट्रॉन है जो घूम रहा है। ये एटम का स्ट्रक्चर पड़ा है। तो एटम के अंदर कौन है? यहां सेंटर पे प्रोटॉन, यहीं सेंटर पे कौन? न्यूट्रॉन, और यहीं इस न्यूक्लियस के बाहर इलेक्ट्रॉन। तो एटम के पास ये बेसिक तीन चीजें तो हैं। हालांकि मैं बता दूं, तुमने सिर्फ इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन सुना है, मैं तुम्हें बताता हूं meson, positron, neutrino, electrino, alpha, beta, gamma, ऐसे करते करते maximum there can be 34 particles inside an atom. Max to max 34 particle max to max हो सकते हैं एक एटम के अंदर, बट यस तीन जो होते हैं वो मेजर पार्टिकल्स होते हैं, electron, proton and neutron. Electron, proton and neutron, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर है और ये इलेक्ट्रॉन है जो इस न्यूक्लियस के बाहर गोल गोल घूमता रहता है, ये है वो इलेक्ट्रॉन। तो भैया ये इलेक्ट्रॉन यहां पर सब्सटेंस ए के पास भी होगा, सब्सटेंस ए के पास भी होगा, सब्सटेंस बी के पास भी होगा। अब ये दो एटम अगर एक दूसरे के करीब हैं और ये डिसाइड करते हैं कि हमें इलेक्ट्रॉन को लेकर कोई हरकत करनी है, इलेक्ट्रॉन को लेकर हरकत क्या है समझना। ए बोलता है बी को, ए बोलता है बी को कि यार भाई बी एक काम करते हैं, मैं तेरे को अपना एक इलेक्ट्रॉन गिफ्ट कर देता हूं, ये मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ था तू उसको रख ले, तेरे को गिफ्ट कर देता हूं।
ये मैंने तेरे को इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर दिया, ये मैंने तेरे को इलेक्ट्रॉन गिफ्ट कर दिया, ये इलेक्ट्रॉन गया, गिफ्ट कर दिया मैंने तेरे को। बी बोलता भाई काय को, कहता रख ले यार तेरे को जरूरत पड़ेगी, तेरा बर्थडे समझ ले रख ले। बोल-, बी बोलता भाई मेरा बर्थडे नहीं है। ए बोलता अरे कभी भी कभी तो होगा तेरा बर्थडे, रख ले यार हम दे रहे हैं तेरे को, मांग थोड़ी ना कराए, तुझसे कोई चीज मांगे तो तू पूछ ले क्यों, मिल रहा है तो रख ले, समझ रहे हो। अब ये ऐसा ए क्यों कर रहा है वो, वो एक अलग कहानी है। ए ऐसा इसलिए कर रहा है तो ताकि वो स्टेबल होना हो जाए, क्योंकि Chemistry में पूरी मारामारी इस बात पर है कि एटम चाहते हैं स्टेबल होना, और स्टेबल होने के लिए वो चाहते हैं कि उनके आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन हो, यानी कि उनका ऑक्टेट रूल कंप्लीट हो, यानी कि उनका ऑक्टेट रूल फॉलो हो। तो वो ऑक्टेट रूल फॉलो करने के लिए या तो इलेक्ट्रॉन किसी को दे सकते हैं, या फिर किसी से इलेक्ट्रॉन ले सकते हैं, या फिर ना देंगे ना लेंगे मांडोली कर लेंगे, बोलेंगे चलो मिल बांट के खाते हैं, शेयरिंग कर लेते हैं, लेकिन करेंगे इलेक्ट्रॉन को लेकर ही। तो उसी का मैंने एक एग्जांपल उठाया कि ए ने बोल दिया बी को कि भैया मैं तुझको इलेक्ट्रॉन दे देता हूं, मैं डोनेट कर देता हूं। इसमें मत सोचना ए बी पर एहसान कर रहा है, नहीं भाई, ए का अपना फायदा इलेक्ट्रॉन डोनेट करने में, क्योंकि ए को लगता है मैं डोनेट करके स्टेबल हो जाऊंगा, मुझे कोई तो एटम चाहिए जिसको मैं इलेक्ट्रॉन टिका दूं, तो मैं अपना एक इलेक्ट्रॉन टिका दूंगा और मैं स्टेबल हो जाऊंगा। कंसेप्ट क्लियर है? तो ए ने अपना इलेक्ट्रॉन बी को दान कर दिया, ट्रांसफर कर दिया, भेज दिया, फेंक दिया, जो बोलना बोल दो, ए ने बी को इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर दिया। मैं कहूंगा ए और बी के बीच में केमिकल रिएक्शन हो गई। ए ने बस बी को इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर किया, मैं कह दूंगा ए और बी के बीच में केमिकल रिएक्शन हो गई, मतलब इलेक्ट्रॉन की हरकत हो गई, तो दो एटम के बीच में केमिकल रिएक्शन हो गई। और ये हरकत ऐसी नहीं है कि ए बी को देगा तभी, नहीं, उल्टा भी हो सकता है। बी बोले नहीं यार भाई एक काम करते हैं, ए मैं तेरे को इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर देता हूं, तू मत कर, मैं तेरे को ट्रांसफर कर देता हूं, तू मुझसे इलेक्ट्रॉन ले ले। ऐसा भी हो सकता है कि ए रिसीवर बन जाए और बी डोनर बन जाए इलेक्ट्रॉन का, ऐसा भी हो सकता है। बस इलेक्ट्रॉन को लेकर मैं तो कहता हूं हरकत होनी चाहिए। ये हम डिटेल में जब जाएंगे केमिकल रिएक्शन में तब समझेंगे कि कौन डोनेट कर सकता है और कौन रिसीव कर सकता है इलेक्ट्रॉन, ये अलग मुद्दा है। लेकिन अभी मैं कह सकता हूं कि कोई तो एक होगा जो डोनेट कर सकेगा और कोई तो एक होगा जो एक्सेप्ट करेगा इलेक्ट्रॉन। अगर ऐसा करते हैं ए और बी तो मैं कहूंगा ये लोग केमिकली रिएक्ट कर रहे हैं। This is a chemical reaction, this is a chemical reaction due to, किस वजह से हो रही है? Transfer of electron, due to transfer of electrons from from either, या तो ए से बी जा रहा होगा, या तो ए से बी जा रहा होगा इलेक्ट्रॉन और बी टू ए जा रहा होगा। फ्रॉम ईदर ए टू बी और बी टू ए, कोई एक होगा, या तो ए से बी जा रहा होगा या बी से ए जा रहा होगा। क्या एक्चुअल में हो रहा होगा वो तो ए और बी जब डिफाइन हो जाएँगे कौन कौन से एलिमेंट है, कौन सा सब्सटेंस है, तब क्लियर हो जाएगा। लेकिन यह हो सकता है कि ए ने बी को इलेक्ट्रॉन दे दिया हो, गिफ्ट कर दिया हो, या यह भी हो सकता है कि बी ने इलेक्ट्रॉन गिफ्ट कर दिया हो। मैं तो कहता हूँ कुछ भी हो, भाड़ में गई ये बात कि कौन किसको इलेक्ट्रॉन दे रहा है। अगर इलेक्ट्रॉन को लेकर यह हरकत हो रही है तो मैं कहूँगा ए और बी केमिकली रिएक्ट कर रहे हैं। ए और बी के बीच में केमिकल रिएक्शन हो रही है क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर कर रहे हैं अपने बीच में। तो ये एक केस हो गया। लेकिन हो सकता है, हो सकता है ये दो एटम्स बोले, ध्यान से सुनना, कि यार हम ट्रांसफर नहीं करते। ए बोले यार बी मैं तेरे को ट्रांसफर नहीं कर सकता, बी भी बोले हाँ यार ए मैं तेरे को ट्रांसफर नहीं कर सकता, लेकिन अपने को स्टेबल होना है तो अपन एक और काम करते हैं, अपन एक और काम करते हैं। क्या काम करते हैं कि ये है ए, ये है बी। ए बोलता है यार मैं अपना इलेक्ट्रॉन बीच में रखता हूँ, ये बीच में रखा, ये एक इलेक्ट्रॉन मैं अपना बीच में रख देता हूँ, ये इलेक्ट्रॉन है। बी को भी बोलता है कि तुम भी अपना एक इलेक्ट्रॉन बीच में रखो, जब तुम्हें भूख लगेगी तो तुम खा लेना, जब मुझे भूख लगेगी तो मैं खा लूँगा, जब तुम्हें भूख लगेगी तो तुम खा लेना, जब मुझे भूख लगेगी तो मैं खा लूँगा। ये इलेक्ट्रॉन हम लोग शेयर कर लेते हैं। This is called as sharing of electron. ऐसा भी हो सकता है, जरूरी नहीं है इलेक्ट्रॉन देना ही केमिकल रिएक्शन होती है भैया, इलेक्ट्रॉन को शेयर करना भी केमिकल रिएक्शन है। और इस बार हो सकता है ए और बी ऐसे नेचर के हो कि ये लोग एक दूसरे को दान देने में यकीन नहीं करते हो, बल्कि मिल बांटकर खाने में यकीन करते हो। ए बोलता है यार मैं पूरा इलेक्ट्रॉन तेरे को नहीं देता, एक काम करता हूँ मैं बीच में रखता हूँ, तू भी बीच में रख और मिल बांट के खाएँगे। तो ये हरकत होती है इलेक्ट्रॉन की, ये भी एक हरकत है, बस अंतर इतना है कि यहाँ पर ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन था, या तो ए से बी या बी से ए, कुछ भी हो सकता है ट्रांसफर। और यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन की हरकत है, लेकिन यहाँ इलेक्ट्रॉन की हरकत है sharing of electrons. This is now this is also a chemical reaction, now this is also a chemical reaction. तो ये भी केमिकल रिएक्शन है, this is also a chemical reaction due to sharing of electrons between A and B. This is chemical reaction due to sharing of electrons between, sharing of electrons between A and B, due to sharing of electrons between A and B. तो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी यह बता रहा है कि इलेक्ट्रॉन की हरकत हो रही है, और जब भी इलेक्ट्रॉन को लेकर हरकत होगी 110% वहां केमिकल रिएक्शन होगी, 110% वहां केमिकल रिएक्शन होगी। इलेक्ट्रॉन को लेकर बस दो एटम डिसाइड कर ले हमें हरकत करनी है। अब हरकत में भाड़ में जाए वो ये बात कि वो ट्रांसफर करना चाहते हैं या वो शेयरिंग करना चाहते हैं। ट्रांसफर करना चाहते हैं तो और भाड़ में जाए ये बात कि मुझे नहीं जानना कि ए से बी करोगे बी से ए करोगे, कुछ तो करोगे फिर। तो ट्रांसफर भी करोगे या शेयरिंग भी करोगे, कोई भी एक हरकत कर दोगे, मैं कहूंगा तुम्हारे बीच में केमिकल रिएक्शन हो गई है। यह है मतलब केमिकल रिएक्शन का। और जब ऐसा हो जाता है तो केमिकल की आइडेंटिटी खत्म हो जाती है और वो नए आइडेंटिटी बना लेता है, क्योंकि जब ए ने बी के साथ शेयर करी तो उसने एक नया प्रोडक्ट बना दिया। सपोज दिस इज सी, ये एक ऐसा प्रोडक्ट बन गया सी, ये ऐसा प्रोडक्ट बन गया सी, तो इस सी एक एकदम से न्यू प्रोडक्ट होगा। This is a new product, new substance. इसको न्यू सब्सटेंस कह दो, जिसको प्रोडक्ट कहते हैं हालांकि, तो ये न्यू सब्सटेंस हो गया। This is a new substance, this is called as a product. ये प्रोडक्ट हो गया। इन द सेम वे यहां पर ए और बी ने क्या करा, इलेक्ट्रॉन की, यहां पर ए और बी ने क्या करा, इलेक्ट्रॉन की ट्रांसफर करा। इससे पहले वाले केस में ए और बी ने क्या करा, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करा, तो यहां पर ए और बी भी वापस से सी बना सकते हैं। ये देखो, ये सी बन गया, ये सी हो गया, ये सी हो गया। This C is also a new substance. और इस नए सब्सटेंस में ए और बी की कोई प्रॉपर्टी नहीं होगी। ये नया सब्सटेंस प्रोडक्ट है, इस नए सब्सटेंस में ए और बी का कोई प्रॉपर्टी नहीं होगी, but this is C and this is what actually a chemical reaction is. तो कोई मुझसे पूछे सर केमिकल रिएक्शन एक्चुअल में होती क्या है, एक्चुअल में सर केमिकल रिएक्शन से आप समझते क्या हो, तो मैं कहूंगा केमिकल रिएक्शन से मैं एक ही चीज समझता हूं, केमिकल रिएक्शन से मैं एक ही चीज समझता हूं। क्या समझता हूं मैं केमिकल रिएक्शन से? कि जब भी, जब भी कोई केमिकल रिएक्शन का मतलब है कि जब भी दो एटम के बीच में कोई इलेक्ट्रॉन की हरकत हो जाए, ये एक एटम है ए, ये एक एटम है बी, अगर इन दोनों के बीच में, अगर इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रॉन की कोई हरकत होती है, अगर इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रॉन की कोई हरकत होती है, इलेक्ट्रॉन की, इलेक्ट्रॉन की कोई हरकत होती है तो उसे केमिकल रिएक्शन कहते हैं, तो उसे केमिकल रिएक्शन कहते हैं। और हरकत का मतलब क्या है? केमिकल रिएक्शन कहते हैं। और भैया हरकत का मतलब क्या है, ध्यान से सुनेंगे। हरकत का मतलब क्या है? हरकत का मतलब है या तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होगा Transfer of electron takes place. तो या तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होगा या फिर इलेक्ट्रॉन शेयर होगा, sharing of electron takes place. तो या तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होगा या इलेक्ट्रॉन शेयर होगा, तो इसको मैं कहूँगा कि इलेक्ट्रॉन की हरकत हो रही है, और इलेक्ट्रॉन की अगर हरकत हो रही है तो इसको मैं कहूँगा केमिकल रिएक्शन। बस सर इन दोनों के अलावा कुछ और नहीं हो सकता, ट्रांसफर शेयरिंग नहीं, दो ही चीजें होंगी, या तो ट्रांसफर होगा, एक एटम कंप्लीटली दूसरे को दे देगा या दूसरा एटम कंप्लीटली पहले को दे देगा, कोई एक चीज होगी इनमें से, या फिर नहीं हो रही ट्रांसफर तो फिर शेयरिंग होगी, दोनों मिल बांट के खा लेंगे। इनमें से कोई भी एक चीज हो जाए मैं कहूँगा केमिकल रिएक्शन होगी। बस यही दो चीज में से कोई एक होना चाहिए, इसको मैं कहूँगा केमिकल रिएक्शन। और जब ऐसा होता है तो जो नया प्रोडक्ट बनता है, कौन नया प्रोडक्ट जो बनता है वो सी होता है, और वो सी को हम नया सब्सटेंस कहते हैं और इसको हम केमिकल रिएक्शन कह देते हैं। ये नया सब्सटेंस हो गया जिसको हम केमिकल रिएक्शन कह देते हैं। अब इसमें बाहर में गई स्टेट, स्टेट की चिंता ही नहीं है कि कौन सॉलिड कौन लिक्विड कौन गैस, अरे भाड़ में गई ये बात, हमने तो बोला ए और बी जो थे वही बदल गए। स्टेट तो तब देखते जब ए और बी नहीं बदलते, पानी पानी रहता, तब हम बोलते अरे यार अंतर क्या है, अच्छा पानी सॉलिड में था पानी लिक्विड में आ गया, तो पानी पानी है, फिजिकल चेंज। लेकिन यहां पानी ही कुछ और बन गया, पानी बोला मैं हाइड्रोजन गैस में तब्दील हो गया हूं, ऑक्सीजन गैस में तब्दील हो गया हूं, पानी का नेचर ही टोटल बदल डाला, तो ये केमिकल चेंज है। तो ये सी के अंदर वही होगा। और इसको हम रिएक्शन के तौर पर कैसे बोलेंगे, सिंपल रिएक्शन बोल देंगे, A plus B is reacting to produce C. Now this is a chemical reaction. ये हो गई केमिकल रिएक्शन, वो हो गया ऊपर केमिकल चेंज, ये हो गई केमिकल रिएक्शन, क्योंकि आपने इसको रिएक्शन के रूप में या इक्वेशन के रूप में लिख दिया, तो ये केमिकल रिएक्शन हो गई। अब मन में सवाल रखना कुछ कि सर ये इलेक्ट्रॉन की हरकत करते क्यों हैं, सर क्या दुनिया के सारे एटम इलेक्ट्रॉन की हरकत करेंगे? तो हालाँकि इसके जवाब मैंने कुछ दे दिए हैं कि भाई स्टेबल होने के लिए लोग करते हैं, अ, इलेक्ट्रॉन्स की हरकत, अपने आप को स्टेबल करने के लिए, और इसलिए केमिस्ट्री में रिएक्ट करते हैं। लेकिन सारे रिएक्ट नहीं करते, ये भी मैं क्लियर कर दूँ। कुछ एलिमेंटों को वरदान मिला है कि तुम पहले से स्टेबल हो। कौन कौन से वो एलिमेंट है, मतलब वो कोई भी हरकत नहीं करते, तो कौन कौन से वो एलिमेंट है, जैसे मैं अगर बात करूँ तो helium, neon, argon, krypton, xenon, radon और ऑस्जेनॉन, जिसमें लास्ट के दो तो आप छोड़ ही सकते हो क्योंकि वो रेडियो एक्टिव हैं। तो मेनली ये याद रख लो, हीना और करीना का एक्सरे रंगीन, हीना और करीना का एक्सरे रंगीन, ये जेनॉन है XE, this is xenon XE, हीना और करीना का एक्सरे रंगीन, ऐसे याद कर लो, हीना और करीना का एक्सरे रंगीन। ये दुनिया के छह नोबल गैसेस हैं, मेनली नोबल गैसेस हैं, यानी कि ये छह इनर्ट गैसेस हैं जो ना तो अपने बीच में इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करने वाली हैं और ना इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करने वाली हैं। मतलब कुल मिलाकर ये कोई इलेक्ट्रॉन की हरकत नहीं करेंगी, इलेक्ट्रॉन की हरकत नहीं करेंगी, इनको कोई इलेक्ट्रॉन की हरकत नहीं मिलेगी कर, होते हुए, इनमें इलेक्ट्रॉन की हरकत नहीं होगी, सिर्फ इन छह में ये इलेक्ट्रॉन की हरकत नहीं करेंगे क्योंकि ये पहले से स्टेबल है। तो ना इनको ट्रांसफर करने पे यकीन है ना इनको शेयरिंग पे यकीन है, खुद में खुश है, बोलते हैं हम जैसे हैं खुश है, हमें ना ट्रांसफर करना है ना शेयरिंग करना है। ये गैसेस हीना और करीना का एक्सरे रंगीन, बस यही छह। इसके अलावा जितने एलिमेंट हैं वो सब आपको रिएक्ट करते हुए मिलेंगे क्योंकि वो सब अनस्टेबल हैं, वो सब आपको चाहेंगे रिएक्ट करने को, वो सब चाहेंगे भाई हम रिएक्ट कर लें। तो इन छह को छोड़कर सब एलिमेंट्स बोलेंगे भैया हमें रिएक्शन करनी है, और वो रिएक्शन में दो ही चीजें करेंगे, या तो शेयरिंग या ट्रांसफर, या तो इलेक्ट्रॉन दे देंगे ले लेंगे, या फिर इलेक्ट्रॉन मांडोली करके मिल बांट के खा लेंगे। लेकिन ये छह कुछ नहीं करेंगे, बस बाकी सब करेंगे। इसका मतलब ये केमिकली रिएक्ट नहीं करते छह, इसलिए इनको इनर्ट गैसेस बोला जाता है। इनर्ट मतलब समथिंग विच इज अनरिएक्टिव, जो रिएक्ट ना करे, ये छह रिएक्ट नहीं करते। तो ये एक्सेप्शन है जो केमिकल रिएक्शन नहीं करेंगे। हालांकि केमिकल रिएक्शन में मैं इनको और डिटेल में बताने वाला हूं, लेकिन अभी मैं केमिकल रिएक्शन को सिर्फ ऊपर ऊपर ऊपरी लेवल पे समझा रहा हूं। अभी एक टॉपिक प्रॉपर आएगा केमिकल रिएक्शन, तो उसमें और डिटेल में मैं जाऊंगा कि क्यों ये रिएक्ट करते करने वाले और क्यों रिएक्ट नहीं करते नहीं करने वाले, वो सब बताऊंगा मैं। बट ये हो गई एक मोटी मोटी केमिकल रिएक्शन। उम्मीद करते क्लियर हो गया होगा कंसेप्ट केमिकल रिएक्शन में कि क्या क्या होगा। तो ये बोल देना कि सर जब दो एटम केमिकली रिएक्ट करे तो केमिकल रिएक्शन होती है, ठीक है, वो तो सिंपल सी बात, अंग्रेजी को आपने हिंदी में बोल दिया कि दो एटम जब रिएक्ट कर रहे हैं तो केमिकल रिएक्शन हो गई। अरे ये तो बताओ रिएक्ट करने में वो करते क्या है? ये ये किसी किताब में नहीं लिखा कि वो इलेक्ट्रॉन वो रिएक्ट करते तो करते क्या है। तो मैंने तुम्हें बता दिया, वो जब रिएक्ट करते मतलब वो करते क्या है, इलेक्ट्रॉन्स की हरकत करते हैं। इलेक्ट्रॉन की हरकत क्या होती है, या तो इलेक्ट्रॉन आपस में ट्रांसफर कर लेंगे एक दूसरे को, या फिर इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर लेंगे। डन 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 डन, बात क्लियर हो गई, बात कोई डाउट तो नहीं है। तो ये हो गई आपकी केमिकल रिएक्शन, केमिकल चेंज। ये देखो आप केमिकल चेंज हो रहा है, ये बर्निंग है, ये बर्निंग ऑफ कैंडल और बर्निंग ऑफ पेपर, जो आपको समझ में आ रहा है आप देख सकते हो, it's a burning of paper आप कह लो, तो पेपर जल रहा है, इट्स अ केमिकल चेंज, क्योंकि पेपर अपनी आइडेंटिटी खो देगा, राख में कन्वर्ट हो जाएगा, जलने के बाद पेपर पेपर नहीं रहेगा, कार्बन का फॉर्म ले लेगा, राख।
कार्बन पाउडर बन जाएगा, तो ये चीज हो जाएगी। कार्बन डाइऑक्साइड की गैस भी निकलेगी, यहां से CO2 की गैस भी निकल रही होगी और वाटर वेपर भी निकल रहा होगा H2O, क्योंकि हाइड्रोकार्बन होता है जो पेपर जलता है। तो यहां पर डेफिनेटली पेपर और आग, आग मतलब ऑक्सीडेशन करते हैं उसको, उनके बीच में जरूर कुछ इलेक्ट्रॉन की हरकत हो रही होगी। पेपर, पेपर जिसका बना है वो हाइड्रोकार्बन एक केमिकल है, और हाइड्रोकार्बन और ऑक्सीजन गैस जिसके कारण वो जल रहा है, उस ऑक्सीजन गैस के बीच में इलेक्ट्रॉन की कोई हरकत हो रही है, इसलिए ये केमिकल चेंज हो रहा है। ये राइपनिंग ऑफ स्ट्रॉबेरी, ये जो स्ट्रॉबेरी आपको दिख रही है ये खराब हो जाएगी, सड़ जाएगी थोड़े टाइम के बाद, डिकंपोज हो जाएगी, ये भी आपका केमिकल चेंज है। खाने का सड़ना इज अ केमिकल चेंज। तो जो फूड के मॉलिक्यूल्स हैं, जो स्ट्रॉबेरी के मॉलिक्यूल्स हैं और जो ऑक्सीजन एयर में मौजूद है, उसके बीच में इलेक्ट्रॉन की कुछ हरकत हो गई है। स्ट्रॉबेरी के इस मॉलिक्यूल और जो एयर इसके आसपास है उसके बीच में, अगर इसको तुम वैक्यूम में रख दोगे ना, एयर टाइट कंटेनर में, तो ये नहीं सड़ती, लेकिन ऑक्सीजन गैस के कॉन्टैक्ट में ला दिया तो ऑक्सीजन गैस और इसके बीच में इलेक्ट्रॉन की कुछ हरकत हो गई, या तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो गए या इलेक्ट्रॉन शेयर हो गए, तो इस वजह से ये स्ट्रॉबेरी थोड़े टाइम के बाद सड़ जाएगी, तीन चार दिन बाद देखोगे सड़ी हुई मिलेगी, क्योंकि ये केमिकल चेंज हो गया, ये केमिकल चेंज हो गया। तो this is a chemical change, this is a chemical change. तो ये कंसेप्ट उम्मीद करते हैं केमिकल चेंज क्या होता है ये संपट पढ़ रहा होगा, बहुत डिटेल में ये चीज संपट पढ़नी चाहिए। क्लियर हो गया? तो केमिकल रिएक्शन केमिकल चेंजेस के थ्रू होती है और केमिकल चेंजेस कैसे होते हैं वो मैंने यहां पर बताया। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसके बाद इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो बेटा। यहां पर मैंने तुम्हें बताया शेयरिंग भी हो सकती है, पिछला वाला ट्रांसफर था, यहां मैंने बताया शेयरिंग भी हो सकती है, ठीक है। यहां मैंने ओवरऑल ये बता दिया है कि इलेक्ट्रॉन्स की कुछ हरकत होगी, ठीक है। ये एटम का स्ट्रक्चर है, ये भी देख लो तुम, ठीक है। और यहां पर मैंने तुम्हें बता दिया है कि यहां पर इलेक्ट्रॉन्स की हरकत होगी, या तो अब हरकत क्या हो सकती है, ट्रांसफर भी हो सकता है या शेयरिंग भी हो सकती है। और ये हरकत कौन नहीं करेगा, ये छह नहीं करेंगे, हीना और करीना का एक्सरे रंगीन बस ये नहीं करेंगे, बाकी सब करेंगे, क्योंकि वो लोग पहले से स्टेबल हैं। हरकत वही करते हैं जो अनस्टेबल होते हैं। ये स्टेबल अनस्टेबल वाली कहानी केमिकल रिएक्शन में और डिटेल में अपन घुसकर पढ़ने वाले, ठीक है। बट स्क्रीनशॉट ले लो अभी इसका, ठीक है। अब तो ये आपका केमिकल चेंज होता है और ये अपन ने एग्जांपल देख लिया। अब सबसे बड़ा सवाल ये कि सर इलेक्ट्रॉन की ही हरकत क्यों हुई एटम के अंदर केमिकल रिएक्शन में, मतलब why only electron is participating in a chemical reaction despite there are two other subatomic particles also inside an atom. Proton और न्यूट्रॉन भी तो एटम का हिस्सा हैं, तो बाबू प्रोटॉन और न्यूट्रॉन क्यों नहीं हरकत कर रहे कुछ? हम हर बार ये केमिकल रिएक्शन में क्यों बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन की ही हरकत होगी? ध्यान से सुनते हुए चलेंगे। हम हर बार ये बात ही क्यों बोल रहे हैं कि दो एटम के बीच में इलेक्ट्रॉन की हरकत होगी, प्रोटॉन भी तो मौजूद है, तो प्रोटॉन की हरकत क्यों नहीं बोल रहे? अब तुम अगर एटॉमिक स्ट्रक्चर को ध्यान से देखो तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन आपको न्यूक्लियस के अंदर कैद मिलेंगे। ये न्यूक्लियस है भाई, इसके अंदर कैद है। ये कैद मतलब ये जो न्यूक्लियस की दीवारें हैं ये इतनी स्ट्रांग, इतनी रिजिड, इतनी हार्ड हैं। ये जो न्यूक्लियस की दीवारें ये इतनी स्ट्रांग, इतनी रिजिड, इतनी हार्ड हैं कि चाहकर भी ये प्रोटॉन नॉर्मल रिएक्शन में बाहर नहीं आ सकता। अगर तुम्हें प्रोटॉन या न्यूट्रॉन ट्रांसफर करना है तो इसको इसके बाहर निकालना पड़ेगा, और बाहर का कोई प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है उसको अंदर डालना पड़ेगा। तो भैया ये न्यूक्लियस की दीवारें ऐसा करने नहीं देंगी, ये बहुत मजबूत दीवारें हैं, ये अंबुजा सीमेंट की दीवारें भाई आसानी से टूटने वाली नहीं है। अभी अंबुजा सीमेंट की दीवार जब टूटेगी नहीं तो अंदर का प्रोटॉन बाहर आएगा नहीं और बाहर का प्रोटॉन अंदर जाएगा नहीं, अंदर का न्यूट्रॉन बाहर आएगा नहीं और बाहर का न्यूट्रॉन अंदर आएगा नहीं। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन इसलिए केमिकल रिएक्शन में एक्सचेंज या शेयर नहीं हो सकते। लेकिन बाहर कौन घूम रहे हैं? बाहर न्यूक्लियस के बाहर कौन है? ये इलेक्ट्रॉन, ये भाई इलेक्ट्रॉन आवारा भंवरे हैं। ये जो इलेक्ट्रॉन है ये बाहर आजाद है, न्यूक्लियस की चुंगल में ये नहीं है, तो ये बाहर के बाहर भाग सकते हैं और बाहर के बाहर शेल में लाए जा सकते हैं। तो इसलिए electron atom to atom exchange और शेयर हो सकता है, लेकिन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नहीं हो सकते। संपट पड़ी है बात। जैसे मान लो भाई एक परिवार में दो बच्चे हैं, एक बच्चा हमेशा घर में रहता है, घर से बाहर निकलता ही नहीं है, घर में पूरे टाइम घर में पड़ा रहता है, और एक बच्चा बिल्कुल आवारा, बिल्कुल आवारा किस्म का, घर के अंदर आना ही नहीं है उसको, बस रात में सोने के लिए आना है, खाना खाने आना है, बाकी दिन भर बाहर घूमता रहता है। अब मान लो मोहल्ले में बच्चा चोरी गैंग आया, बच्चा उठाने के लिए बच्चा चोर का गैंग आया, तो किस बच्चे को किडनैप करना आसान है? जो घर के अंदर बैठा है वो या जो बाहर आवारागर्दी कर रहा है वो? जो बाहर आवारागर्दी कर रहा है वो, क्योंकि वो बच्चा तो घर के बाहर है ना, तो कभी भी उसको बोरी में भर के ले गए चोर गैंग। जो घर के अंदर है उसको कैसे ले जाओगे? बड़ा मुश्किल है उसको ले जा पाना। समझ में आ रहा है? तो ये इलेक्ट्रॉन घर के बाहर है, तो इनको बाहर के बाहर उठाकर दूसरे एटम में ले जाया जा सकता है या दूसरे एटम से इस जगह पे लाया जा सकता है। लेकिन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहां है? घर के अंदर कैद है, और घर की दीवारें बहुत मजबूत है, न्यूक्लियस है भाई, ये बहुत मजबूत दीवारें, इस दीवार को भेद कर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बाहर नहीं आ सकता, तो इस वजह से प्रोटॉन और न्यूट्रॉन शेयर नहीं हो सकता, केमिकल रिएक्शन में नहीं हो सकता। क्लियर हो गई? अब अगर आप मुझसे यह बोलो कि सर क्या प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कभी शेयर नहीं होगा, क्या सर ये न्यूक्लियस की दीवारों को कभी पेनिट्रेट नहीं कर पाएंगे हम, क्या इस न्यूक्लियस की दीवारों को कभी हम तोड़ नहीं पाएंगे? क्या इसके अंदर का प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कभी बाहर नहीं निकल पाएंगे? तो निकाल सकते हो, लेकिन उसके लिए तुम्हें बहुत ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी। नॉर्मल रिएक्शन नॉर्मल लैब में या तुम्हारे स्कूल की लैब में या तुम्हारे घर पे लैब सेटअप करके नहीं होगा। इसको बहुत ज्यादा एनर्जी से तोड़ना पड़ेगा और तब जाकर आपको इसके अंदर का प्रोटॉन एक्सचेंज होने के लिए आप उस स्थिति में आ पाओगे। तो फिर वो नॉर्मल केमिकल रिएक्शन नहीं होगी, फिर वो एक बड़ी रिएक्शन बन जाएगी जिसको तुम कहते हो न्यूक्लियर रिएक्शन, जिसके कारण तीसरा चेंज होता है जिसको हम कहते हैं रेडियो एक्टिव चेंज और we call it as nuclear change. अगर तुम इस न्यूक्लियस को भेद पाए, अगर तुम इतनी रिएक्शन लगा पाए कि तुमने इस न्यूक्लियस को धमाका करके तोड़ दिया और अंदर का प्रोटॉन कहीं ले गए, तो तुमने इस एटम की पूरी की पूरी पहचान ही बदल डाली, पूरी की पूरी पहचान बदल डाली। यहां पर तुमने लिया था किसी हाइड्रोजन का एटम, तो वो हाइड्रोजन का एटम अब हाइड्रोजन का रहा ही नहीं, वो किसी और का एटम बन गया, क्योंकि उसकी पहचान थी उसके अंदर मौजूद प्रोटॉन की संख्या। और अगर तुमने वो प्रोटॉन की संख्या बदल दी, जो कब बदलेगी? जब तुम इस न्यूक्लियस को फोड़ दोगे, जब तुम इस न्यूक्लियस में धमाका कर दोगे, जिसके लिए मैं मानता हूं तुम्हें बहुत बड़ी रिएक्शन करनी पड़ेगी क्योंकि बहुत एनर्जी चाहिए उसके लिए, तो फिर वो रिएक्शन नॉर्मल Chemistry की नहीं होगी, वो होगी न्यूक्लियर Chemistry की रिएक्शन, जिसको आप बोलोगे न्यूक्लियर रिएक्शन या रेडियो एक्टिव रिएक्शन या रेडियो एक्टिव चेंज। और ये बहुत खतरनाक होती है रिएक्शंस, ये नॉर्मल लैब में नहीं होती। इसलिए पहले क्या हुआ था पता है, न्यूक्लियर Chemistry करके Chemistry का एक सब्जेक्ट अलग से बनाए, वो पहले 10th क्लास में था, फिर वो धीरे धीरे 10th से हटा के 12th में डाल दिया। बोला यार छोटे बच्चे हैं ज्यादा, इनको न्यूक्लियर Chemistry ना पढ़ाए। न्यूक्लियर Chemistry समझ रहे हो, nuclear missiles, nuclear bombs, nuclear weapons के बारे में सुना होगा ना, बड़ा तबाही वाले ये वो है वेपन्स, वर्ल्ड वॉर, वर्ल्ड वॉर में ये यूज होते हैं वेपन्स, पूरा का पूरा देश तबाह कर देते हैं मिनटों सेकंडों में। तो उसमें जो रिएक्शन होती है वो न्यूक्लियर रिएक्शन होती है। अब वो न्यूक्लियर रिएक्शन नॉर्मल नहीं होती है, वो बहुत ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करती है। तो वो जो इतनी ज्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करती है उसमें हार्मफुल रेडिएशंस निकल जाते हैं, लेकिन जब तक वो एनर्जी प्रोड्यूस नहीं होगी तब तक ये न्यूक्लियस टूटेगा नहीं, तो वो न्यूक्लियर चेंज में आ जाता है। तो इसलिए न्यूक्लियर मिसाइल्स, न्यूक्लियर वेपन्स का यूज मना है वॉर सिचुएशंस में, क्योंकि वो कहते हैं भाई आप आर्मी टू आर्मी लड़ो, आप तोपों से लड़ो, बंदूकों से लड़ो, छोटी मोटी मिसाइलों से लड़ो, एयरक्राफ्ट जो एयरफोर्स वाले हैं वो एयरक्राफ्ट से लड़े अपने, वो चल जाएगा। जितने भी फाइटर एयरप्लेन से उससे लड़ लो, आप शिप से लड़ लो, लेकिन आप न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल मत करो, न्यूक्लियर मिसाइल्स का इस्तेमाल मत करो, उसकी धमकी मत दो, क्योंकि न्यूक्लियर मिसाइल्स कुछ ही सेकंडों में पूरा देश तबाह कर देंगी, सिविलियंस खत्म कर देंगे उस देश के। और सिविलियन से दुश्मनी नहीं है भाई, अगर आपको लड़ना है तो आर्मी टू आर्मी लड़ना है ना। तो उससे आप जो तोप चलाओगे, बंदूक चलाओगे, फाइटर प्लेन से कितने लोग मरेंगे? 2 लोग, 4 लोग, 10 लोग, 15 लोग, कितना होगा? एक टुकड़ी, एक टुकड़ी कोई आर्मी की होगी तो वो किसी देश की निपटेगी।
लेकिन, लेकिन अगर न्यूक्लियर मिसाइल्स चली गई तो भैया न्यूक्लियर मिसाइल्स में तो पूरा देश ही निपट जाएगा यार कुछ ही मिनटों में। इसलिए न्यूक्लियर मिसाइल्स, क्योंकि एनर्जी बहुत ज्यादा है, तो वो जो चेंजेस होंगे बेटा वो यहां पर आएंगे न्यूक्लियर चेंजेस में, जिसको मैं तीसरे टाइप का चेंज बोल रहा हूं। यहां पर देखेंगे तीसरे टाइप का चेंज बोल रहा हूं, वो तीसरे टाइप का चेंज यहां मिलेगा। ये तीसरे टाइप का चेंज है, this is called radioactive change, सबसे खतरनाक change which proceeds through, through nuclear reaction. Nuclear reaction मतलब वो रिएक्शन जिसमें न्यूक्लियस इन्वॉल्व होता है। न्यूक्लियस समझ गए ना, जहां प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का जो घर है वो इन्वॉल्व होता है, और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का घर इन्वॉल्व हो रहा है तो मतलब घर वाले भी इन्वॉल्व होंगे, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, वो चेंज हो जाएगा। तो इसको बड़ा चेंज बोलते हैं, इसको रेडियो एक्टिव चेंज बोलते हैं। और ये न्यूक्लियर Chemistry में मिलता है, ये न्यूक्लियर रिएक्शंस में हमें ये चेंज मिलता है, ये न्यूक्लियर रिएक्शंस या न्यूक्लियर मिसाइल्स में ये चेंज मिलता है। तो it's a radioactive change. जैसे यहां पर आप देखो फिशन करते हुए दिखा रहे हैं यूरेनियम 235 का। अब इस यूरेनियम 235 पे कुछ नहीं, एक छोटा सा पार्टिकल न्यूट्रॉन होता है, उसको स्ट्राइक कराया जाता है। जैसे ही वो छोटा सा पार्टिकल यूरेनियम स्ट्राइक करेगा ये कन्वर्ट हो जाएगा, देखो न्यूट्रॉन है, ये यूरेनियम है, ये कन्वर्ट हो जाएगा बेरियम और क्रिप्टॉन में। एलिमेंट ही बदल गया, ये यूरेनियम का एटम था, न्यूट्रॉन से टकराया, दो एलिमेंट्स में कन्वर्ट हो गया, एक हो गया बेरियम, एक हो गया पोलोनियम, सॉरी क्रिप्टॉन, एक हो गया क्रिप्टॉन। तो एक हो गया बेरियम, एक हो गया क्रिप्टॉन। ये देखो बेरियम और क्रिप्टॉन, ये यूरेनियम कन्वर्ट हो गया, यूरेनियम की पहचान ही खत्म हो गई, एज अ एटम पहचान खत्म हो गई। केमिकल रिएक्शन में सब्सटेंस की पहचान खत्म हुई थी। सब्सटेंस मतलब जैसे पानी था H2O, तो H2O में H और O है, तो वो रिएक्शन के बाद जो नया सब्सटेंस बनता है ना केमिकल रिएक्शन में, उसमें भी H और O रहेंगे, लेकिन वो H और O का अरेंजमेंट बदल जाएगा, इसलिए तुम उसको पानी नहीं बोलोगे। लेकिन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पानी में भी थे, तो केमिकल रिएक्शन के बाद पानी मान, मानकर चलो हाइड्रोजन परऑक्साइड बन गया, थोड़ी देर के लिए मान लो, तो उसमें अभी भी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है। पहचान सब्सटेंस की खत्म हुई है, उस सब्सटेंस के अंदर एटम ने अपनी पहचान नहीं खोई। हाइड्रोजन हाइड्रोजन का ही एटम है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन का एटम है, किसमें? केमिकल रिएक्शन में। लेकिन न्यूक्लियर रिएक्शन में कौन था ये? यूरेनियम। न्यूट्रॉन टकराया तो न्यूट्रॉन के पार्टिकल के टकराने से कन्वर्ट हो गया बेरियम और क्रिप्टॉन। मतलब यूरेनियम ने अपनी पहचान ही खो दी, बेरियम और क्रिप्टॉन में कन्वर्ट हो गए। ये पूरा यूरेनियम का एटम ही तबाह हो गया। इसलिए भाई साहब ये जो कहानी होती है, ये कहानी होती है एटॉमिक बॉम्ब्स की, एटम बम की। एटम बम, एटम बम सुना होगा फिल्मों में, सीरियलों में कई बार। वो एटम बम यही है कि इस एटम को ये धमाका करके तोड़ दिया, और जब इस एटम में धमाका करके तोड़ दिया, एटॉमिक बॉम्ब बनाकर तोड़ दिया, तो ये एटम ही नष्ट हो गया और इसकी जगह कोई दूसरे एटम बन गए। यूरेनियम का एटम बन गया बेरियम और क्रिप्टॉन में। और देखो ये एनर्जी निकली है, बहुत खतरनाक एनर्जी निकली है, इसको हम कहते हैं रेडियो एक्टिव एनर्जी।
जिसमें बहुत हार्मफुल रेडिएशंस होते हैं, radio active radiations. Radio active radiations क्या होता है ये कहानी हम करेंगे किसी दिन, बट ये एनर्जी is radio active energy जो न्यूक्लियर वेपन्स में इसका, जिसका सोर्स न्यूक्लियर वेपन्स होते हैं, क्योंकि जो न्यूक्लियर वेपन्स होते हैं, be it nuclear bomb, atom bomb, nuclear missiles, उन सब में ये एनर्जी निकलती है, क्योंकि उन सब में आप न्यूक्लियस को तबाह करते हो। तो इसलिए केमिकल रिएक्शन जो हम पढ़ते हैं ना नॉर्मल अपनी लैब में, उसमें न्यूक्लियस रिएक्ट नहीं करता, उसमें न्यूक्लियस नहीं करता, नहीं तो वो भी भैया धमाका कर देंगे। वो लैब में पता चला निपट गए पूरे लोग, स्कूल स्कूल सब निपट गया। स्कूल छोड़ो, स्कूल जिस स्टेट में है वो स्टेट जिस कंट्री में, वो सब तबाह हो जाएगा भाई, कुछ नहीं छोड़ेंगे वो। तो यहां पर इसलिए आप जो Chemistry पढ़ते हो वो सिंपल Chemistry पढ़ते हो, नॉर्मल Chemistry पढ़ते हो, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन चेंज होगा बस सर, बाहर के बाहर बात है, अंदर मत जाओ सर न्यूक्लियस के अंदर तक। वो न्यूक्लियर मिसाइल्स का काम है, वो न्यूक्लियर बॉम्ब्स का काम है, वो न्यूक्लियर वेपन्स में चले जाओगे, और वो होती है एक अलग Chemistry जिसको आप कहते हो रेडियो एक्टिव Chemistry. ये जो चेंज आपको मिलता है ये मिलता है रेडियो एक्टिव रिएक्शन के अंदर। ये रेडियो एक्टिव रिएक्शन है, ये जो रिएक्शन लिखी है it's a radioactive reaction, radioactive reaction. और भैया ये जो रेडियो एक्टिव रिएक्शन होती है ये होती है रेडियो एक्टिव Chemistry, यानी कि न्यूक्लियर Chemistry में। वो Chemistry अलग है, वो Chemistry ही अलग है। तो this is nuclear Chemistry, nuclear Chemistry, radioactive Chemistry. अब ये ट्वेल्थ के सिलेबस में भी नहीं है, बहुत पहले टेंथ के सिलेबस 2006 तक एनसीईआरटी में ये था, टेंथ की बुक में, अभी हटा दिया। उनने कहा तुम घर में न्यूक्लियर बॉम्ब वॉम्ब बनाने लग जाओगे भाई, तुम भी टेढ़े दिमाग के लोग हो सब लोग, तो न्यूक्लियर बॉम्ब मिसाइल बनाने लग जाओ, क्या पता सबके घर से दिवाली के टाइम पे तुम रस्सी बम की जगह न्यूक्लियर बॉम्ब फोड़ रहे हो, कोई भरोसा नहीं तुम लोगों का। तो इसलिए अब सरकार ने बहुत स्ट्रिक्ट कदम उठा लिया। उनने कहा नहीं टेंथ से उठाकर थोड़े टाइम के लिए ट्वेल्थ में ले गए, फिर उनको लगा ट्वेल्थ के तो और बदमाश हैं, तो इनने कहा इसको छोड़ दो, इसको अपन इंजीनियरिंग लेवल पे पढ़ेंगे। तो अब ये इंजीनियरिंग लेवल पर या आप Chemistry आगे ग्रेजुएशन में लेते हो, ग्रेड में या फिर पोस्ट ग्रेड में लेते हो, तो वहां पर आपको पता चल जाता है, ठीक है। तो वहां पर आपको ये चीज मिलती है अंडर ग्रेड और पोस्ट ग्रेड में न्यूक्लियर Chemistry. अभी ये नहीं है, टेंथ और ट्वेल्थ में ये नहीं है। तो ये, ये देखो, ये दिख रही है आपको, ये, ये मिसाइल लॉन्च हो गई है भाई, कहां गिरेगी मुझे खुद नहीं पता, मैं तो सबसे पहले भाग लूंगा। तो मेरे चक्कर में मत बैठे रहना कि Chemistry के मास्टर साहब हमारे साथ है, डरने की कोई बात नहीं है, इसको वो ही, इसको, इसको स्टॉप वही करने वाले, मैं कुछ नहीं करने वाला, मैं सबसे पहले भाग जाऊंगा, तुमको मिलूंगा भी नहीं, कहाँ हूं कहाँ, किस, किस, किस टेबल के नीचे छुप के बैठा हूं तुमको नहीं कह सकता। भैया ये लॉन्च हो गई तो ये तबाही का मंजर है, ये न्यूक्लियर मिसाइल्स हैं, ये न्यूक्लियर, इसके अंदर रिएक्शन होगी, जहां पर भी ये बॉम्ब फटेगा तब वहां रिएक्शन होगी। मैं इसको डिस्पोज नहीं करने वाला भाई, क्लियर हो गया? ठीक है, तो ये चीज समझ गए न्यूक्लियर रिएक्शंस। तो अब अल्टीमेटली हम तीनों चेंज को समझ चुके हैं। तीनों चेंज में हम ये तीन चेंज जान चुके हैं कि जब कोई सिर्फ फिजिकल स्टेट चेंज हो तो ये फिजिकल रिएक्शन होगी, जब कोई केमिकल चेंज हो तो वो केमिकल रिएक्शन होगी, लेकिन जब कोई न्यूक्लियर चेंज हो, न्यूक्लियस ही इन्वॉल्व हो जाए तो वो न्यूक्लियर रिएक्शन होगी, यानी कि रेडियो एक्टिव चेंज होगा। इन सब में सबसे बड़ा बाप चेंज है रेडियो एक्टिव चेंज। ये पप्पा के पप्पा जिनको हम दादाजी कहते हैं, ये वो चेंज है रेडियो एक्टिव चेंज, सबसे बड़ा चेंज है। लेकिन यहां तक अपन के सिलेबस है ही नहीं, अपन को इस पे जाना ही नहीं है। अपनी कहानी टिकनी है फिजिकल और केमिकल चेंज में, और केमिकल चेंज में ज्यादा बड़ा चेंज है केमिकल चेंज। केमिकल चेंज क्योंकि ज्यादा चीजें बदल देता है as compare to physical change. Physical change तो कुछ चीजें ही नहीं बदलता, सिर्फ फिजिकल स्टेट बदलता है। केमिकल चेंज में एटलीस्ट कंपाउंड जो सब्सटेंस है वो बदल जाता है, पानी पानी नहीं रहता। हाँ, पानी के अंदर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के एटम है, वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के एटम जिंदा है as a hydrogen and oxygen only, वो चेंज नहीं हुए। लेकिन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पहले साथ साथ रहते थे, अब वो दोनों प्रोडक्ट में किसी और के साथ रहते। पहले वो खुद एक दूसरे के साथ रहते थे, एग्जांपल दे रहा हूं, हो सकता है प्रोडक्ट बनने में किसी और के साथ रहते हो, रहेंगे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ही, लेकिन अब वो अरेंजमेंट बदल ली उनने, तो वो केमिकल चेंज हो गया। लेकिन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का एटम ही बदल गया, कुछ और किसी और में, हाइड्रोजन का एटम बोला सर मैं तो अब कुछ और बन गया हूं, मेरा एटम ही की पहचान बदल गई, तो फिर यह 100% न्यूक्लियर चेंज के थ्रू हुआ होगा, ये केमिकल चेंज के थ्रू नहीं हो सकता। कंसेप्ट क्लियर हो गया। और फिजिकल और केमिकल चेंज में बड़ा चेंज है केमिकल चेंज। इसको एक ऐसी कहानी से याद रखना कि जैसे मान लो तुम हो, दो दो केसेस लेकर चलते हैं। मान लो तुम मुझसे ऑफलाइन पढ़ रहे हो और ऑफलाइन क्लास में मैं आया और मैंने तुमको एक दिन पढ़ाया, पहली क्लास थी, तुमको अच्छा लगा, तुमको लगा यार सर अच्छा पढ़ा रहे, मेरे को संपट पढ़ रहा है, बढ़िया बढ़िया। मैं दूसरे दिन आया, फिर पढ़ाया, तुमको अच्छा लगा, तुमको सब समझ में आया। तीसरे दिन आया, चौथे दिन आया, पांचवें दिन आया, आपके मेरे बीच में क्या हो रहा है, ट्यूनिंग बनती जा रही है। तुम्हें मेरे पढ़ाने का तरीका, मेरा तुम्हारा पढ़ने का तरीका समझ में आने लग गया है। तो एक फ्रीक्वेंसी मैच होती है ना जो टीचर के साथ स्टूडेंट बॉन्डिंग, वो होने लगी। पांच दिन के बाद मैं सिक्स्थ डे नहीं आया, मैं छठे दिन नहीं आया, छठे दिन सातवें दिन क्लास ही नहीं लगी Chemistry की। आठवें दिन जिस इंस्टीट्यूट में अपन, कोई भी ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में अपन होंगे जहां पर भी, वहां का मैनेजमेंट ने बोला कि अब आपको नए टीचर Chemistry पढ़ाएंगे, नए टीचर Chemistry पढ़ाएंगे। तुम लोगों को थोड़ा बुरा लगेगा, हाँ मतलब मैं समझ रहा हूं मेरी फैन फॉलोइंग होगी, ऑब्वियस सी बात है, कई लोग बिल्कुल जी जान लगा देंगे मेरे को वापस बुलाने में, लेकिन हाँ थोड़ा ही बुरा लगेगा क्योंकि मेरे को पढ़ाते हुए भी पांच ही दिन हुए थे, तो बॉन्डिंग बनी थी लेकिन उतनी भी अच्छी नहीं बनी थी, तो थोड़ा बहुत तुम्हें बुरा लगेगा, लेकिन फिर तुम नए टीचर को भी पांच छह दिन दे दोगे तो तुमको कंपेंसेट हो जाएगा और फिर तुम उस नए टीचर से यूज टू हो जाओगे। तो एक दो दिन दिक्कत जाएगी बस, लेकिन तुम यूज टू हो जाओगे, लेकिन थोड़ा बुरा लगेगा लेकिन तुम मैनेज कर लोगे, ठीक है।
ये था फिजिकल चेंज। मतलब यहां पर क्या हुआ था, तुम्हारे और मेरे बीच में पांच दिन में एक फिजिकल बॉन्डिंग बन गई थी, एक फिजिकल अट्रैक्शन सा बन गया था कि मैं अच्छा पढ़ाता था, तुम अच्छा पढ़ते थे, और वो ट्यूनिंग एक टीचर स्टूडेंट की जो होती है वो ट्यूनिंग धीरे धीरे बनने लगी थी। सडनली वो छठवें दिन टूट गई और कोई नए टीचर के साथ फिर से हमको वापस से रीग्रिपिंग करनी पड़ी, वापस से हमको ए फॉर एप्पल से शुरू करना पड़ा, बट समय रहकर वो भी कर लिया। केस वन था ये। केस टू, मान लो मैं तुम्हें किसी इंस्टीट्यूट पे पढ़ा रहा हूं, एक दिन पढ़ाया तुमको बहुत अच्छा लगा, दो दिन पढ़ाया बहुत अच्छा लगा, तीन दिन पढ़ाया बहुत अच्छा लगा, पांच दिन पढ़ाया बहुत अच्छा लगा। पांचवें दिन जब मेरी क्लास खत्म हुई तो मैंने तुम्हें बुलाया, यार सुनो भाई इधर, मैं कहा यार आज मैं अपना मोबाइल वॉलेट भूल गया हूं और गाड़ी नहीं है मेरे पास, मेरे को घर जाना है, तो मेरे को कुछ पैसे दे दो ताकि मैं किराए के लिए घर चला जाऊं। तुम थोड़े सोचे, मैंने कहा यार कोई बात नहीं, मैं अगली क्लास में लौटा दूंगा, मेरे को बस फाइव हंड्रेड रुपीज दे दो, मैं अगली क्लास में लौटा दूंगा। तुम्हारे पास थे, वैसे तो मेरे को लगता नहीं तुम्हारे पास होंगे या नहीं होंगे, बट ठीक है थोड़ी देर के लिए मैं मान लेता हूं तुम्हारे पास थे। तो मैंने तुमसे पांच सौ का नोट ले लिया, तुमने भी मुझे इस भरोसे पे दे दिया कि यार सर हैं, पांच दिन से पढ़ा रहे हैं, वाकई में सर हैं तो दे ही देंगे सर, दिक्कत में आज मोबाइल वॉलेट नहीं लाए, नहीं तो सर अपन से थोड़ी ना बोलते, और तुमने मुझे दे दिया। मैं घर चला गया पांच सौ का नोट लेकर। नेक्स्ट डे आया, बट मैं नहीं आया, मैं नहीं आया। सिक्स्थ डे नहीं आया। चलो तुमने सोचा होगा कि यार सर बीमार होंगे या सर ने आज छुट्टी ले ली होगी, कोई बात नहीं, नेक्स्ट डे। उसका अगला दिन भी आया, सातवां दिन मैं नहीं आया। तुम थोड़े से परेशान, तुम थोड़े से चिंता में, बाकी क्लास भी परेशान है क्योंकि Chemistry उनको पांच दिन की ट्यूनिंग बन गई थी ना, लेकिन बाकी क्लास के कंपैरिजन में भाई साहब तुम ज्यादा परेशान हो, और वजह तुम जानते हो कि तुम क्यों परेशान हो। संपट पड़ गई। आठवें दिन मैनेजमेंट ने इंट्रोड्यूस किया तुम्हें नया फैकल्टी, उन्होंने इंट्रोडक्शन स्टार्ट किया कि अब हम abhishek sir नहीं पढ़ाएंगे तुमको, अब हमारे साथ नए फैकल्टी जुड़ गए और ये पढ़ाएंगे। अब भाई साहब तुम उठोगे, तुमने कहा भाड़ में गए नई फैकल्टी, भाड़ में गए नए टीचर, abhishek sir कहां है हमें तो ये बताओ। मैनेजमेंट को क्या लगेगा, अरे यार abhishek sir की इतनी फैन फॉलोइंग, यार बच्चे बिल्कुल ऐसा लड़ाई पर आ गए कि abhishek sir कहां है, abhishek sir को बुलाओ, abhishek sir से ही पढ़ना है। मैनेजमेंट, मैनेजमेंट को यह नहीं पता कि तुम उतावले क्यों हो रहे हो abhishek sir को बुलाने के लिए, क्योंकि भैया abhishek sir को तुमने पांचवें दिन उनकी लास्ट क्लास में जाते हुए, हाँ समझ गए, पांच सौ का नोट दिया था। तुम्हारे उतावलापन जो है वो पांच सौ के नोट का नुकसान वाला है जिसको तुम पाना चाहते हो वापस से, इसलिए तुम abhishek sir का पूछ रहे हो। लेकिन मैनेजमेंट के सामने बोलोगे मेरे को तो abhishek sir को बुलाओ, मेरे को तो abhishek sir से ही पढ़ना है और ये और वो, तुम तो भाई आंदोलन कर दोगे, क्रांतिवीर बन जाओगे स्कूल के अंदर, इंस्टीट्यूट के अंदर। समझ रहे हो? लोगों को लगेगा यार फैन फॉलोइंग abhishek sir ने ऐसा क्या जादू कर दिया, जादू क्या कर दिया, खेल है पांच सौ के नोट का। संपट पड़ी बात। बाकी लोगों को भी दुख हो रहा होगा, मैं ये नहीं कह रहा बाकियों को नहीं हो रहा होगा, लेकिन तुम्हें उनसे दस गुना ज्यादा दुख हो रहा होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर तुम्हारे मेरे बीच में पांच सौ रुपए का नोट ट्रांसफर हो गया था तुमसे मेरी तरफ।
अब तुम ये 500 का नोट को मान लो इलेक्ट्रॉन, अपने आप को समझो एक एटम और मेरे को समझो एक दूसरा एटम। तो एटम और एटम के बीच में 500 का नोट ट्रांसफर हुआ था, मेरे पास आया था, यानी कि वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुआ था। तो ये जो बॉन्डिंग हो गई ये ज्यादा बड़ी बॉन्डिंग हो गई, क्योंकि यहां एक्सचेंज हो गया किसी चीज का। अब तुम और मैं एक दूसरे को नहीं भूलेंगे, मैं तो भले भूल जाऊं ईमानदारी से, मैं तो भले भूल जाऊं 500 का नोट लेने के बाद, लेकिन तुम मुझे कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। जबकि बाकी बच्चों से सिर्फ मेरी कैसी बॉन्डिंग थी, फिजिकल बॉन्डिंग थी, सिर्फ मैं अच्छा पढ़ाया, उनने अच्छा पढ़ा, हो गया, दैट्स इट। उनसे मेरा कोई ट्रांसफर नहीं हुआ कुछ पैसों का, कुछ लेन देन नहीं हुआ। तो जब लेन देन नहीं हुआ तो वो बॉन्डिंग उतनी अच्छी नहीं हुई। तो अगर कोई पूछे फिजिकल बॉन्डिंग और केमिकल बॉन्डिंग में, chemical bonding is more stronger than physical bonding. तो chemical bonding is, chemical bonding is stronger than, is stronger than physical bonding. संपट पड़ी ये बात, मतलब केमिकल चेंज इज ज्यादा स्ट्रांग है फिजिकल चेंज के मुकाबले। बॉन्डिंग वर्ड से कंफ्यूज मत होना, बॉन्डिंग मतलब वहां पर चेंज को ही बता रहे हैं। जब जैसे तुम्हारे मेरे बीच में एक बॉन्डिंग हो गई थी दोनों केसेस में, जब मैंने कोई पैसे नहीं लिए थे तब भी एक बॉन्डिंग थी ना यार, एक फिजिकल बॉन्डिंग कि मैं अच्छा पढ़ाता था, तुम अच्छा पढ़ते थे, एक ट्यूनिंग बन गई थी। लेकिन जब 500 रुपए नोट का नोट ले लिया तो और अच्छी बॉन्डिंग हो गई। मैं फिर भी भूल जाऊं, तुम मुझे कभी नहीं भूलोगे, तो ये तो बॉन्डिंग हो गई ना बहुत अच्छी कि तुम मुझे भूल ही नहीं पा रहे हो। तो ये 500 का नोट जो लिया था ये हो गया इलेक्ट्रॉन, और ये तुम्हारे और मेरे बीच में ट्रांसफर हो गया, तो ये हो गया एक बॉन्ड क्रिएशन, एक केमिकल रिएक्शन तुम्हारे और मेरे बीच में, जिसको हम केमिकल बॉन्डिंग कहेंगे, क्योंकि ट्रांसफर हुआ है कुछ चीज का। और बस केमिकल रिएक्शन में वो ट्रांसफर 500 के नोट की जगह होगा इलेक्ट्रॉन का। अगर वो प्रोटॉन का हो जाए तो वो और बड़ी बात हो गई। मैं तुम्हारी किडनी ले जाऊं अगर, अभी तो 500 का नोट ले गया है, भगवान ना करे अगर, लेकिन मैं तुम्हारी किडनी ट्रांसप्लांट में किडनी चोरी करके ले जाऊं तो तुम्हारा मेरा चेंज और बड़ा चेंज हो गया। This is nuclear change, this is nuclear change. ये तो बहुत बड़ा चेंज हो गया सर, आप किडनी लेकर निकाल, निकाल कर ले गए एक हमारी। समझ में आ रहा है? वो कौवा बिरयानी वाला देखा होगा ना बे, कि कौन सा शहर है बे, यहां आदमी की किडनी ही निकाल ली बे, वो वाली चीज जो है वही मैं तुमको कह रहा हूं कि वो बड़ा चेंज हो गया। That is radioactive change. वो रेडियो एक्टिव, क्योंकि देखो 500 का नोट तो तुमने बाहर की पॉकेट में रखा था, शरीर के अंदर नहीं था, वो तो बाहर पॉकेट में था, तो वो फिर भी निकालना आसान है, लेकिन किडनी निकाल ली तो भाई साहब ये तो शरीर के अंदर की चीज निकाल ली, बहुत एनर्जी चाहिए इसके लिए, बहुत रिसोर्सेस चाहिए इसके लिए, तो that is radioactive change. तो ये चेंज आपका रेडियो एक्टिव चेंज होगा, otherwise it's a chemical change. तो केमिकल चेंज समझ में आया, केमिकल बॉन्डिंग को जन्म दे रहा है, जो कि फिजिकल चेंज या फिजिकल बॉन्डिंग से ज्यादा स्ट्रांग होगा।
पूरे तरीके से क्लियर हो गया। और रेडियो एक्टिव चेंज इन सबका बाप चेंज है, इन सबके पप्पा के पप्पा का चेंज है, जिसको अपन दादाजी का चेंज कहते हैं। बहुत बड़ा चेंज है भाई वो, वो रेडियो एक्टिव चेंज है। कंसेप्ट क्लियर है, डन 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 बात है। ये सारी चीजों को आपको इसी तरीके से याद रखना है जैसे मैं बता रहा हूं, ठीक है, जैसे मैं बता रहा हूं। ये एटॉमिक स्ट्रक्चर इसलिए आपको नाइन्थ क्लास में बहुत डिटेल में पढ़ा दिया था ताकि आप इस रेडियो एक्टिव स्ट्रक्चर को समझ पाओ। और ये देख लिया तुमने न्यूक्लियर मिसाइल्स, न्यूक्लियर वेपन्स, ये मतलब इसलिए सारे देश जो है ना एक दूसरे को जब भी लड़ाई होती है धमकी देते हैं हमारे पास न्यूक्लियर मिसाइल है, सोच लो, बस बटन दबाएंगे पूरा देश तबाह हो जाएगा। और जो धमकी ज्यादा देते हैं वो चलाते वलाते कभी नहीं है। अपने अभी पड़ोसी जो मुल्क है पाकिस्तान, वो आए दिन अपने को धमकी देता है, उनके पास है न्यूक्लियर मिसाइल्स, अपने पास भी है, ऐसा नहीं है, बट अपन सीधे फिर कर देते हैं, बोलते बोलते नहीं है, इस, इसमें नहीं रहते कि हम फालतू की बकर करते रहें और कुछ करें नहीं, सीधा कर देते हैं। वो बकर ही ज्यादा करते हैं, बोलते हैं कि हम बटन दबा देंगे, ढंग से रहना हमसे, और ये नहीं और वो नहीं, करते कुछ नहीं और करेंगे भी कुछ नहीं, ठीक है, क्योंकि इसके कॉन्सिक्वेंसेस खतरनाक हैं। किसी भी देश पे छोड़ोगे तो देश शांत थोड़ी ना बैठेगा, वो भी रिटेलिएट करेगा, उसका रिटेलिएशन हो सकता है आपसे भी ज्यादा मैग्नीफाइड हो, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। तो इसलिए ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, इसलिए ये वॉर को रोका जाता है। जो न्यूक्लियर वॉर्स बोलते हो ना आप, इस न्यूक्लियर वॉर को रोकने का प्रयास करते हो कि कभी भी आपको लड़ना है, दो देशों में वॉर चलते हैं, अभी देख लो रशिया यूक्रेन का वॉर चल ही रहा है, चल रहा है, ठीक है, इजराइल का वॉर चल ही रहा है अभी तक, तो वो वॉर चल रहे हैं, लेकिन वो चल रहे हैं किससे? मिलिट्री, मिलिट्रीज, आर्मी पर्सनल से भाई, तोप, तोप से चल रही है, फाइटर प्लेन, फाइटर प्लेन तक के लेवल तक लड़ रहे हैं, गन्स, बॉम्ब्स, छोटे मोटे, छोटी मोटी मिसाइल चल रही है। न्यूक्लियर मिसाइल्स में तो इतनी लंबी लड़ाई खिंचती नहीं हो, तो दो मिनट में देश तबाह करके निकल जाएंगे। न्यूक्लियर वॉर में तो यही होगा। बट क्यों सिविलियंस को हम पनिश करें? उन सिविलियंस की तो गलती नहीं है ना, जो वहां पर बच्चे हैं, महिलाएं हैं, जो नॉर्मल आदमी हैं, वो, वो लोग तो गल, गलत नहीं है ना, तो उनको क्यों मारे? न्यूक्लियर वॉर में वो सिलेक्ट थोड़ी ना करेगा ये आर्मी पर्सनल है तो इसको मार देता हूं, ये सिविलियंस इसको छोड़ देता हूं, नहीं, वो तो पूरा देश तबाह कर देगा न्यूक्लियर वॉर। क्लियर हो गया? इसलिए न्यूक्लियर वॉर्स को बैन किया जाता है। किसी भी लड़ाई में बोला जाता है कि आप न्यूक्लियर वेपन, न्यूक्लियर मिसाइल्स का ना यूज करेंगे, ना इस तरीके की कोई ब्लैकमेलिंग करेंगे। कंसेप्ट क्लियर हो गया? तो ये थे तीन चेंजेस के बारे में। अब अपने सिलेबस में कौन है? अपने सिलेबस में केमिकल रिएक्शन। अपने सिलेबस में कौन सा चेंज है? अपने सिलेबस में केमिकल चेंज, जहां पर दो एटम, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, इवन एक एटम खुद भी हो सकता है। ये हमेशा करेंगे केमिकल रिएक्शन, यानी कि इलेक्ट्रॉन की हरकत। और हरकत कितनी होगी? दो, या तो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होगा या भैया इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होगी। Either the electron will get transferred और द इलेक्ट्रॉन will get shared. ये दो चीजें होंगी 110%। कंसेप्ट क्लियर हो गया?
क्लियर हो गया बिल्कुल। तो ये चीज समझना बहुत जरूरी था। अब अगली क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे बेटा केमिकल रिएक्शन क्या होती है, केमिकल रिएक्शन को और डिटेल में हम अंदर तक घुसकर पढ़ेंगे। इतना तो मैंने बता दिया एटम के बीच में इलेक्ट्रॉन की हरकत होनी है, अब वो हरकत क्यों होनी है और वो हरकत कैसे होगी वो चीज हम आपको बताएंगे केमिकल रिएक्शन के अंदर, एक एक टॉपिक। तो भैया ये खूबसूरती है definitesuccesspathshala के चैनल की कि हर टॉपिक का आपको बिल्कुल कहते हैं ना वो, अ, चीर हरण करके पूरा ऑपरेशन करके अंदर तक घुसकर कोर तक जाकर आपको समझाया जाता है। अब सोचो मैंने सिर्फ 3 चेंजेस बताए लेकिन 1 घंटे का वीडियो बना दिया। क्यों? क्योंकि आप समझो कि आपको केमिकल चेंजेस को डिटेल में समझना था, आपको ये बहुत डिटेल में जानना था कि केमिकल चेंज, न्यूक्लियर चेंज और फिजिकल चेंज में क्या अंतर है। अब केमिकल रिएक्शन भी इतना डिटेल में जाएंगे। एडवांस तक जाने का पर्पस ये नहीं कि कितना ऊंचे लेवल तक आप पढ़ते हो भैया, कितने नीचे लेवल तक आप जाते हो, कितने डेप्थ लेवल तक आप जाते हो। This is the actual meaning of getting concept in the advanced form. तो ये एडवांसमेंट है भाई, जितना गहराई तक जाओगे टॉपिक के वो आपको डिटेल देगा और वहां से आपको बहुत हाई लेवल के क्वेश्चंस बनेंगे। क्लियर हो गया? तो ऐसी दमदार सेशंस के लिए अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक बिल्कुल करें अगर बिल्कुल वीडियो समझ में आया, पसंद आया तो। अगर कुछ नहीं समझ में आया तो वीडियो अपलोड होने पर कमेंट नीचे जरूर करें। काउंट ऑन मी, मैं सबके कमेंट्स पढ़ता हूं। आप ये मत सोचना सर हमारे कमेंट कभी पढ़ते नहीं, कभी रिप्लाई आता नहीं है। मैं रिप्लाई भले ना करूं लेकिन मैं कमेंट जरूर पढ़ता हूं, कोशिश करता हूं रिप्लाई भी कर दूं, बट रिप्लाई नहीं करूंगा इट डजंट मीन कि नहीं पढ़ा, मैं पढ़ता हूं कमेंट। ठीक है, तुम्हारे अभी जो लेक्चर्स के लिए चल रहा था ना कि लेक्चर कब अपलोड करेंगे, कब अपलोड करेंगे, फिजिक्स और बायो के विभूति मैम ने कर दिए, आप नहीं करते, वो शिकायत भी दूर हो गई। वही, वही कमेंट्स मैं बहुत पढ़ता था तो मुझे पता चल गए। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि आपके कमेंट में जरूर पढ़ता हूं, तो आप प्लीज उनको जरूर लिखें। कोई भी डाउट हो तो प्लीज अपने डाउट को जरूर मेंशन करें कमेंट के थ्रू। बाकी चैनल को शेयर करें, चैनल खुद भी सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने स्कूल के, कॉलोनी के, कोचिंग सोसाइटी, जहां तुमने जो दोस्त बनाए, जितने व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम चैनल बनाए, सब पर जाकर लिंक को शेयर करें कि class 10 की Chemistry definitesuccesspathshala पर स्टार्ट हो गई है। ठीक है, इ-, इतना अपना को सपोर्ट देते रहें। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना अगर आपको ये नोट्स चाहिए, जो मैं जिस पर पढ़ा रहा हूं वो नोट्स अगर चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे और सारे नोटिफिकेशन, सारी इंफॉर्मेशन आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। इसी तरीके से अपना प्यार और सपोर्ट देते रहें। Stay tuned, stay connected. Thank you students, thank you so much.